सो कटिंग के 10 दिन बाद आज मैं इस गुलाब को, जैसे बटन वाले गुलाब को आपने देखा होगा कि हमने इप्सम साल्ट ज़्यादा होने के कारण कटिंग किया था, तो उसके 10 दिन बाद मैं इसके फर्टिलाइज़ करने वाला हूँ। और क्या फर्टिलाइज़र है वो आपको बस देखना है, ध्यान से रखना है। मैं इसको फर्टिलाइज़ करूँगा, आपको बताऊँगा, क्योंकि इसी फर्टिलाइज़र के कारण इसमें इतना ज़्यादा फूल आता है कि आपको मैं बार-बार यही दिखाता रहता हूँ। इसका REPORTING आपको देखना है तो देख सकते हो, प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो। बटन गुलाब की इत-, इसकी व्यूअरशिप अच्छी गई थी क्योंकि हमने REPORTING का तरीका एकदम नया आजमाया था। अभी ये हमने खाद डाला और क्या-क्या खाद डाला है वो आपको मैं बताऊंगा, डाल के बताऊंगा क्या करना है। कटिंग करने के बाद आपको क्या करना है वो भी आपको ध्यान रखना है। कुछ लोग ये मिस करते हैं, लोग लाइट में लेते हैं, लेकिन लाइटली ये हर चीज़ को नहीं लिया जाता है। गुलाब एक ऐसा चीज़ है जिसको काफ़ी ज़्यादा मेंटेनेंस मांगता है। गुलाब हमारा देख सकते हो कितना बड़ा हुआ गुलाब, एक भी फूल नहीं है, लेकिन मैं 2 महीने बाद इसका अपडेट डालूंगा जब आप देखोगे। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से फर्टिलाइज़र किस तरीके से डालना है, किस क्वांटिटी में डालना है, सारा कुछ आपको बताऊंगा और कैसे मेंटेन कर लेना है। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, जैसे ये हमारा गुलाब का प्लांट है। अब ये गुलाब का प्लांट है जिसको हमने कट किया, कट करने के बाद थोड़े-थोड़े नए-नए ब्रांच तो हमको दिख रहा है भाई, मतलब इसका है कि इसकी ग्रोथ चालू है। अब ग्रोथ चालू है तो ग्रोथ को फास्ट करना भी काफ़ी मैटर करता है। ग्रोथ को फास्ट करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है, बस आपको वो फर्टिलाइज़र डालना है जो प्लांट्स के लिए नेसेसरी होता है, वही मैं आपको बताऊंगा और ये आसानी से आपको मिल जाएगा, उसके लिए कोई भी टेंशन नहीं है। ओके, लेकिन क्वांटिटी आपको डिसाइड करना है। तो सबसे पहले मैं थोड़ा खुरपी कर लेता हूँ, खुरपी बहुत ज़रूरी है। अब मैं थोड़ा सा ज़्यादा खुरपी कर रहा हूँ इसलिए क्योंकि हमारे जो पॉट का साइज़ बड़ा है, तो अगर आप छोटे से पॉट में लगा कर रखे हो गुलाब को, लेकिन मैं तो बोलूँगा 12 इंच का पॉट होना ही चाहिए, लेकिन फिर भी 12 इंच का पॉट अगर आपके पास है तो चाकू यूज कर सकते हो। कहने का सीधी सी मतलब है कि आपको जस्ट मिट्टी को थोड़ा सा ढीला करना, लूज कर लेना है पहले। इससे क्या होगा, इसके भी अलग-अलग बेनिफिट्स होते हैं। पहला तो एयरिंग होगा, मतलब ऑक्सीजन जड़ को मिलने की कोशिश होगी, जितनी होगी बस है। ओके, उसके बाद क्या होगा कि जब हम फर्टिलाइज डालेंगे तो वो आराम से मिट्टी में मिल जाएगा और नीचे जड़ तक उसको पहुंचेगा, क्योंकि जड़ को हमको फर्टिलाइजर देना है। मैं उसके बाद स्प्रे करने के लिए क्या होता है वो तो मैं आपको बता ही दूंगा, क्योंकि वो तो मेन मैटर करता है। इप्सम साल्ट ही आपको यूज़ करना है, लेकिन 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 बहुत कम, बहुत कम मात्रा में। ओके, तो उसके बाद अभी क्या करते हैं, जैसे हमने खुरपी किया, अच्छा खासा हमारा गुलाब अभी अच्छा खासा चल रहा है, अभी इसको कुछ नहीं करना है। अब इस खुरपी करने के बाद कटिंग कर दिया, खुरपी कर दिए, खुरपी करने के बाद उसके बाद आप देखोगे कि जैसे नए नए ब्रांच है उसको ग्रोथ ज़्यादा मिले तो हम इसमें यूज़ कर रहे हैं आधा के जी के करीब। हमारा पॉट का साइज बड़ा है, 14 इंच का पॉट है हमारा, इसलिए हमने आधा के जी के करीब यूज़ कर रहा है नेचुरल वर्मी कंपोस्ट जो हमारा होता है वो आधा केजी, ज़्यादा नहीं कम नहीं, आधा केजी से ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, लेकिन आधा केजी आपको यूज़ कर लेना है चौदह इंच के गमला में, डिपेंड ऑन कि आपके गमले का साइज़ क्या है, क्योंकि वर्मी कंपोस्ट जो है सबसे अच्छा न्यूट्रिएंट्स हो सकता है हर एक प्लांट के लिए। जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं सारा वर्मी कंपोस्ट में ही होता है। और ये हमारा जो राइस हस्क होते हैं उससे तैयार वर्मी कंपोस्ट है, यानी कि राइस हस्क प्रोसेस करके जो तैयार किया जाता है। चेहरे जो होता है चेहरे केचुए से तैयार किया हुआ ये है, पोरे राइस हस्क वगैरह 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 मिक्स करके तैयार किया जाता है। राइस हस्क आप एडिशनल में यूज़ कर सकते हो। उसके बाद एन पी के उन्नीस उन्नीस उन्नीस, यस एन पी के हम उन्नीस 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 यूज़ कर रहे हैं, वो भी कितनी, बहुत कम मात्रा में, बहुत कम मात्रा में हमारा, क्योंकि इसमें ये घुल जाएगा। इसको हम बाद में लिक्विड फॉर्म में तैयार करके यूज़ करेंगे, लेकिन अभी हमने आधा चम्मच डाल दिया बस, क्योंकि ये ज़रूरी है। अब एक फर्टिलाइजर और आपको डालना है जो मेन रोल निभाएगा, ये है हमारा डीएपी। अब डीएपी कितना यूज़ करना है, तो एक चम्मच, छोटा एक चम्मच आपको यूज़ कर लेना है डीएपी, उसमें जस्ट रख देना है। उसके बाद आपको उन सारे फर्टिलाइज़र को, सारे मिट्टी को अच्छे से घुमा देना है, फ्रेश कर देना है और धूप में प्लांट को डाल देना है। आगे मैं अपडेट करूँ।